मां, कुश्ती मेरे से जीत गई, मैं हार गई। माफ करना, आपका सपना, मेरी हिम्मत सब टूट चुके हैं। इससे ज्यादा ताकत नहीं रही अब। अलविदा कुश्ती 2001 से 2024, आप सबकी हमेशा ऋणी रहूँगी। माफी। भारतीय पहलवान Vinesh Phogat ने ओलंपिक के फाइनल मुकाबले से पहले अयोग्य घोषित किए जाने के बाद कुश्ती को अलविदा कह दिया है। Vinesh Phogat ने मंगलवार को एक के बाद एक तीन मुकाबलों में शानदार प्रदर्शन करते हुए कुश्ती की 50 किलो भार वर्ग के फाइनल में जगह बनाई थी। वह ऐसा करने वाली पहली भारतीय महिला बनी। हालाँकि इसके चंद घंटे बाद ही मान्य वजन से अधिक भार होने के कारण Vinesh Phogat को अयोग्य घोषित कर दिया गया। Vinesh Phogat ने इस पूरे घटनाक्रम पर कोई टिप्पणी नहीं की, लेकिन उन्होंने गुरुवार सुबह कुश्ती से संन्यास का ऐलान कर दिया है। हरियाणा के मुख्यमंत्री नायब सैनी ने विनेश के ऐलान के बाद उन्हें सबके लिए चैंपियन बताया है और कहा है कि विनेश का स्वागत एक मेडलिस्ट के तौर पर ही किया जाएगा। वहीं अमेरिका के दिग्गज कुश्ती पहलवान जॉर्डन बारो Vinesh Phogat के समर्थन में उतरे हैं। उन्होंने मांग की है कि Vinesh Phogat को कम से कम सिल्वर मेडल दिया जाए। हालाँकि देश ही नहीं बल्कि दुनिया के कई दिग्गजों ने विनेश के लिए अपना समर्थन जताया है। पहलवान बजरंग पूनिया ने कहा है कि विनेश हारी नहीं बल्कि उन्हें हराया गया है। उन्होंने ट्वीट किया, विनेश आप हमारे लिए सदैव विजेता रहेंगी। आप भारत की बेटी के साथ साथ भारत का अभिमान भी हो। वहीं साक्षी मलिक ने ट्वीट किया, विनेश तुम नहीं हारी, हर वो बेटी हारी है जिनके लिए तुम लड़ी और जीती। ये पूरे भारत देश की हार है। देश तुम्हारे साथ है। खिलाड़ी के तौर पर उनके संघर्ष और जज्बे को सलाम। बजरंग पूनिया और साक्षी मलिक उन भारतीय पहलवानों में शामिल हैं जिन्होंने पिछले साल कुश्ती महासंघ के तत्कालीन प्रमुख और बीजेपी नेता बृजभूषण शरण सिंह पर यौन शोषण के आरोप लगाए थे। हालाँकि बृजभूषण शरण सिंह अपने ऊपर लगे आरोपों को खारिज करते रहे हैं। उस समय Vinesh Phogat भी खिलाड़ियों के आंदोलन का बड़ा चेहरा थी और इन पहलवानों ने महीनों तक दिल्ली में धरना प्रदर्शन किया था। कांग्रेस सांसद शशि थरूर ने कहा, इस सिस्टम से पक गई है ये लड़की, लड़ते लड़ते थक गई है ये लड़की। ओलंपिक के गोल्ड मेडलिस्ट रहे अमेरिकी रेसलर जॉर्डन बारो ने भी विनेश के समर्थन में ट्वीट किया। उन्होंने Vinesh Phogat को सिल्वर मेडल दिए जाने की मांग की है और साथ ही ओलंपिक के नियमों में बदलाव को भी जरूरी बताया है। उन्होंने कहा है कि टूर्नामेंट में दोनों दिन वजन किया जाता है, ऐसे में दूसरे दिन वजन में एक किलो तक की छूट मिलनी चाहिए।
वज़न करने के लिए सुबह साढ़े आठ बजे से साढ़े दस बजे तक का समय दिया जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि सेमीफाइनल में जीतने के बाद दोनों ही फाइनलिस्टों के मेडल पक्के होने चाहिए, भले ही वो दूसरे दिन वज़न के पैमाने पर खड़े न उतरे। गोल्ड भले ही तय वज़न में रहने वाले खिलाड़ी को ही मिले, लेकिन Vinesh Phogat को सिल्वर मेडल दिया जाना चाहिए। Vinesh Phogat ने मंगलवार को प्री क्वार्टर फाइनल में दुनिया की नंबर एक खिलाड़ी, क्वार्टर फाइनल में यूक्रेन की पहलवान, सेमीफाइनल में क्यूबा की खिलाड़ी को हराकर फाइनल में जगह बनाई थी। विनेश ऐसा करने वाली पहली भारतीय महिला थी। इसके बाद paris Olympic में Vinesh Phogat का 50 किलोग्राम भार वर्ग के इवेंट में कम से कम रजत पदक पक्का हो गया था, मगर विनेश का यह सपना चंद घंटों के भीतर ही टूट गया। उनके साथ साथ करोड़ों भारतीयों के सपने भी धाराशायी हो गए। अगर सब ठीक रहता तो विनेश ने बुधवार रात फाइनल मुकाबला खेला होता और अगर वो ये जीतती तो शायद भारत के खाते में paris Olympic का पहला गोल्ड मेडल भी जुड़ता। पेरिस में भारतीय दल के chief medical officer doctor Dinshaw Pardiwala ने Vinesh Phogat को अयोग्य घोषित किए जाने पर कहा कि सेमीफाइनल के बाद विनेश का वज़न मान्य भार से दो किलो 700 ग्राम अधिक पाया गया। टीम और कोच ने आमतौर पर अपनाई जाने वाली सारी प्रक्रिया को ही चालू किया, जिसमें पानी ना पीना, खाना ना खाना शामिल है। इसके लिए खिलाड़ी को काफ़ी पसीना भी बहाना पड़ता है, जिसमें बहुत सी एक्सरसाइज, सोना बाथ, स्टीम बाथ वगैरह शामिल है। लेकिन इसके लिए कुछ समय चाहिए होता है। लेकिन दुर्भाग्य से हमारे पास इतना समय नहीं था, हमारे पास सिर्फ़ 12 घंटे थे। इसलिए सारी रात पूरी टीम इस प्रक्रिया में जुटी रही ताकि विनेश का वज़न घटाया जा सके। उन्होंने कहा, हमने उनका वज़न घटाने की हर संभव कोशिश की। जब उन्हें पसीना आना बंद हुआ तो हमने बड़े कदम उठाए, जैसे उनके बाल काटना। शायद हमें कुछ और घंटों की मोहलत मिलती तो हम ये 100 ग्राम वज़न भी घटा लेते, लेकिन हमारे पास उतना समय नहीं था। अब जब वह अयोग्य घोषित हो गई हैं तो सवाल यह भी है कि विनेश को रिहाइड्रेट करने के लिए कौन से कदम उठाए जाएँ। फ़िलहाल वो मेडिकली और फिजिकली दोनों ही तरीके से सामान्य स्थिति में हैं। हमने एहतियातन उनके खून की जाँच करवाई है। विनेश को जो फाइनल मुकाबला लड़ना था वो हो चुका है और अमेरिका की सारा हिलब्रांड ने गोल्ड मेडल जीत लिया है। उन्होंने तीन ज़ीरो से ये फाइट अपने नाम की है। वहीं इस मुकाबले में चीन की फेंग जिकी और जापान की सुसाकी यूई दोनों को ही ब्रॉन्ज मेडल दिया गया है।